नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइन्त महारा स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स चाप्ट नूबर टू, रियल नंबर्स, प्रेक्टिसे 2.2, पार्ट सेकेंड, तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी कॉन रूद है कि चैनल को सबस्क्राइब करें, लाइक, शेर करें और बेल आइकोन प्रेस करें, जिससे के आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए, अब क्वेशन नंबर 1 है, देखें, शो दाट, 4 स्क्रोट अब 2 इस एन इर्रैशनल नंबर, 4 स्क्रोट अब 2 इर्रैशनल नंबर है, यह प्रू करिए, यह क्वेशन है, अब 4 स्क्रोट अब 2 यह नंबर इर्रैशनल है, यह प्रू करने से पहले, हमें स्क्रोट अब 2 इर्रैशनल है, यह प्रू करना जरूरी है, तो इसके पहले जो हमने वीडियो लिया था, उसमें स्क्रोट अब 2 इर्रैशनल नंबर है, इसका हमने प्रूप लिया था, तो इस क्वे कि अधन साम्ख आए गाए खुरियृ पूंग्स कि भी धर करते हैं तो स्कुरूट ऑफ Foreme करहें तो जो नमब्र आएगा कि व फी धी करना है यहां में यहां वह करना है तो स्कुरूट ऑफ त्री метतित्हे फइंड 5 ऐसा यह दूर सबस्क्राइब करें तो ऑगों स्कुराइब है है सबस्क्bon को स टूरी रैशिनल्यू आप मतलब कटो प्रीडवी इरैशनल स्कुराइब रैशनल् है सचजी के रूट आप सेवन इरैशनल्यिए ये वहां पर प्रूव हो चुका धो रैसंल तो अब रैस्नल irrational ही होगा यह हमें प्रूब करना है तो यह भी प्रूब जो है वो indirect method से ही करना है कि हमें suppose करना है let us assume that यह suppose 4 square root of 2 is rational 4 square root of 2 rational है यह consider करो अगर 4 square root of 2 हमने rational consider कर लिया तो 4 into square root of 2 की value P divided by Q को equal होगी where Q is not equal to 0 and P and Q are integers P and Q are integers suppose P and Q एक दो नमबर इंटिजर है अब इन दोनों का common factor जो है वो 1 हो ऐसा हमने पिछले question में जब square root of 2 irrational है प्रूब करना था तब हमने लिया था अब वो लिने की जरूरत यहां पर नहीं है फिर भी हम मानेंगे यहां पर P divide करना है तो अब 4 से divide करेंगे तो यहां पर 4 4 cancel होगा square root of 2 रहेगा is equal to P divided by Q को 4 से multiply होगा 4 से अगर हम right hand side को divide करते हैं तो square root of 2 is equal to P divided by 4 Q यहां पर आ गया आप देखे left hand side में square root of 2 जह है वो irrational number है और यह जो number है P इंटिजर है Q भी इंटिजर है denominator 4 भी इंटिजर है इंटिजर का multiplication इंटिजर के साथ integer इंटिजर इंटिजर डेट बाइंटिजर तो यह जो P divided by Q है वो नमबर हुआ rational अब यहां पर left side जो है वो irrational और जो right hand side है right hand side जो है वो है rational तो it is contradiction यह वो contradiction क्योंकि कोई rational number irrational number को equal नहीं होता irrational number और rational number यह दोनों equal नहीं होते क्योंकि irrational और rational set अलग अलग होते हैं अगर यहां पर rational numbers है तो यहां पर irrational numbers होते हैं और दोनों मिला के यहां पे हमें रियल नंबर का सेट मिलता है तो इसलिए हमें यहां पे यहां पर कंसिडर किया है कि 4 root 2 rational है यह हमने consider कर लिया तो हमारा assumption जो है वो wrong होगा hence our assumption is wrong हमारा assumption wrong हुआ hence square root of 2 is हमने क्या assumption कर लिया था square root of 2 rational है تو square root of 2 क्या होगा irrational होगा क्योंकि जो assumption है rational का वो गलत हुआ तो square root of 2 irrational होगा next question है question number 2 prove that 3 plus root 5 is an irrational number तो हमने इसके पहले वीडियो में बताया था कि root 2, root 3, root 5 यह जो numbers है वो irrational है वो हमें consider करना है क्योंकि इसको हमने पहले prove किया है root 2 को जैसे प्रूट किया है वैसे root 3, root 5 को ही प्रूव करना आता है तो वो हमने कर लिया है ऐसा consider यहां पर करेंगे तो root 5 irrational है तो prove that 3 plus root 5 is a rational number तो irrational number के addition 3 rational के साथ हम करेंगे तो हमें irrational number ही मिलेगा यह हमें यहां पर prove करना है तो फिर वो ही indirect method है let us consider that अजिम करके हम लिखेंगे let us assume that root 3 plus root 5 is rational अगर 3 plus root 5 rational है तो 3 plus root 5 is equal to P by Q होगा where Q is not equal to 0 अब 3 को right hand side में ले जाना है तो यहां पर root 5 is equal to P divided by Q minus 3 अब देखिए 5 जो है root 5 यह number root 5 हुआ rational और P by Q minus 3 हुआ irrational देखिए irrational और irrational अब left hand side जो है left hand side हुई sorry यह irrational है और यह rational क्योंकि rational number से rational number अगर हम minus करते हैं तो rational ही मिलता है और root 5 हुआ जो irrational है तो left hand side जो है वो irrational है और right hand side जो है वो है rational तो यहां पर contradiction मिल रहा है हमें तो it is contradiction contradiction मिल रहा है तो hence our assumption our assumption is wrong assumption हमार wrong होगा तो hence square root of 3 plus root 5 तो 3 plus root 5 is irrational 3 plus root 5 होगा irrational number next question है question number 3 देखे represent represent root 5 and root 10 on the number line square root of 5 और square root of 10 हमें number line पे represent करना है तो इसके पहले हमें यहां पर एक property समझने होगी कि suppose यहां पर एक rectangle है यहां पर right angle है O A और B तो O से लेकर A तक का जो डिस्टन्स है वो सोपस 2 है और A 1 है तो O B के अगर हमें length find करनी है तो using Pythagoras theorem using Pythagoras theorem O B square is equal to O A square plus A B square हम यहां पर लिख सकता है तो अब यह क्या होगा देखिए O B square is equal to O A की length जो है वो 2 2 का square plus A B की length है 1 1 का square अब 2 का square होगा 4 1 का square 4 प्लस 1 5 तो O B square is equal to 5 तो O B is equal to O B जह है वो length होगी square root of 5 तो O से लेकर B तक यहां जो distance होगा वो distance root 5 इतना होगा अब ऐसे ही root 10 के लिए हम क्या कर सकते हैं अब यह कैसे find करना है जब हमने root 5 find करना है तो 5 से smaller perfect square number कौन सा है वो डूनना है वो है 4 perfect square 2 का square है अब 2 में क्या plus करने के बाद 2 का square है 4 4 में क्या plus करने के बाद 5 आता है तो 1 तो 1 का square root 1 ही आता है तो यह दूसरी side जो है वो 1 लेनी हमें तो यहाँ पर 2 और 1 2 का square 4 1 का square 1 2 प्लस 1 4 2 का square 4 4 प्लस 1 फाइव root में 5 आएगा यहाँ पे तो O B square is equal to 5 O B is equal to root 5 ऐसे ही मिला है जैसे अब हमें root 10 मिलेगा देखिए ऐसे ही root 10 मिलेगा root 10 के लिए जो नजदी की number है perfect square वो है 9 3 का square है तो यहाँ पे जो side होगी वो हमें लेने है 3 3 का square 9 1 का square 1 तो यह होगा root 10 देखिए O A B तो O B square is equal to O यहाँ पे होगा O A square प्लस A B square O A अगर हमने 3 ले लिया 3 square प्लस 1 square is equal to 9 प्लस 1 10 होगा तो O B square की value 10 होगी O B की value square को हमें right hand side में ले जाना है तो square का square root हो जाएगा square root of 10 तो O B की value root 10 होगी तो अब एक side 3 cm यहाँ पे 1 cm लेना है तो यह 3 unit और यह 1 unit तो यहाँ पे root 10 में लेगा अब ऐसे हमें यहाँ पे construction डॉप करना है यहाँ पे हम जो method है वो तोड़ा समझेंगे फिर हम construction डॉप करेंगे अभी method क्या है देखे number line पे हमने अगर यहाँ पे 0 ले लिया यहाँ पे 1 यहाँ पे 2 यह equal distance है और यहाँ पे 3 है suppose तो O पिर आ offensive par pennण लाइन लेने II अगर available फिर अपने टू लिए 0 को तो तक जीचन से वो लोगा अ जीचु न सिंवट का जीचन दिस्टनस से वह मैंया पे 1 सिंत्य मेटर इतना लेख और फिर हैं पर राइटेंगल ट्रेंगल बनाना आए तो ये 2 का स्क्वेयर 4 प्लस 1 का स्क्वेयर 1 5 यहां पर रूट 5 मिलेगा, अब यह जितना डिस्टंस होगा उतनी आर्क यहां पर लगाओ, मतलब यहां पर ड्रॉट करो, यह जो परिंट मिलेगा, वह हमें मिलेगा, रूट 5 अब रूट 10 के लिए ऐसे ही से हमें रूट यहां पर त्री पे एक पर्पेंडिक्लार लाइन डौ करने हैं वन सिंट्रीमेटर डिस्टंस लेना है फिर इनको जोईन करिए यह रूट 10 हो जाएगा और यहां पर एक आरण डौ करिए हमें यहां पर जो पॉइंट मिलेगा वो 10 मिलेगा तो हम आभी कंस्ट्रक्शन जो है वो डौ करेंगे एक नंबर लाइन हम यहां पर डौ करेंगे और नंबर लाइन पर two centimeter के लिए वन इनिट हम यहां पर डिस्टंस लेंगे two centimeter के लिए one इनिट तो आप देखिए zero से टू सेंटिमेटर के लिए अगर यहाँ पर हमने 0 माल लिया तो 1,2 यहाँ पर 1 होगा 1,2,2 होगा 1,2 यहाँ पर होगा 3 तो यहाँ पर 1,2,3 जो हमें पॉइंट है वो लिखने है 0,1,2 और 3 अब दिखे जितना डिस्टंस वन इनिट यहाँ का है वो डिस्टंस हमें लेना है और एक परपेंद्डिकलार लाइन 2 पे और 3 पे परपेंद्डिकलार लाइन हमें ड्रॉख करनी है तो यहाँ हम two point पे perpendicular line draw करेंगे तो 90 degree का हमें angle यहाँ पे लेना है 90 degree यहाँ पे होगा तो two point पे एक perpendicular हमने यहाँ पे draw कर लिया है और three point पे ही ऐसे ही एक perpendicular line segment हमें draw करनी है 90 degree का जो angle है वो यहाँ पे होगा देखे हमने यहाँ पे three पे match कर लिया है अब यहाँ पे जो point होगा वो और यह three इन दोनों का हमें join करना है तो यह होगा perpendicular three point पे अब देखे जो भी distance one unit का है मतलब यहाँ से zero से two है अब one unit का जो distance है वो हमें दूसरी side पे लेना है तो यह one unit का distance और यहाँ पे भी one unit का distance अब देखे जीरो से two तक का two unit distance और यह one unit distance अगर two और one unit है तो यहाँ पे right angle triangle जो बनेगा तब यह जो distance होगा वो length होगी square root of five और यहाँ पे one और यहाँ पे three three का square nine nine plus one ten तो यह root ten होगा अब इनको हमें join करना है तो यह होगा root ten अब root five हमें indicate करना है या दिखाना है तो अभी यहाँ पे show करना है तो यह distance लो और एक आर्व डॉकरी अभी यह देखी यह जो component distance आ गया है वो root five है इतना यह कब root five है जब हमने यहाँ से यहाँ तक एक unit distance माना है तब तो इस number line पे हमने माना है कि एक unit का distance ही है यह two unit का है यह three unit का है मतलब यहाँ से one two three ऐसे units का है तब यहाँ पे हमें यह distance root five का हुगा तो अब यहाँ पे एक आर्व हमें draw करनी है इसे तो यहाँ पे जो point मिलेगा वो है root five अब root ten के अब हम यहाँ से और यह draw करें पॉइंट तो जो यहाँ पे point मिलना है वो है root ten तब यहाँ पे इसे नाम दिजे ओ यह point A यह point B यहाँ पे point है यह root five और root ten है तो यह point C और यह point D तो अब हम यहाँ पे root five और root ten जो है वो हमने indicate कर लिया है तो ठीक है इस वीडियो में इतना ही दोस्तों आगे के जो questions है वो हम next वीडियो में लेंगे question number four में है तेक तो